भक्तो आज हम आपको हनमान जी के जीवन से जुड़ी कुछ रहश्यमई बाते बताते हैं रामायड में बताया गया है कि जब लक्षमर मूर्शित होकर पड़े थे तब हनमान जी हिमाले गए थे और वहां से पुरा पहाड उठा कर लाए थे बाद में विज्ञान के समय स्री लंका के अंदर जो वहां पहाड है उसकी जाज हुई तो वहां और हिमाले के पहाड एक समान पाए गया है या बात दरसाती है कि हनमान जी हिमाले से पहाड लेकर गए थे स्री लंका का एक आदिवासी कभीला है जिसका नाम मातंग कभीला है हनमान जी इस कभीले के लोगों से आज भी साख्षात प्रकट होकर मुलाकात करते हैं यह कभीला विभीजन के खून का ही कभीला है इस बात की पुस्टी रिजर्च में भी हुई है हन्मान जी का कल्युग में चमतकार नैनी ताल के कैची धाम में देखा जा सकता है खुद फेस्बुक के प्रमुक मार्क जुकरबर्ग ने और एपल प्रमुक स्टीव जॉब ने इस हन्मान मंदिर का जिक्र किया है जुग सहस्त्र जोजन परभानू लीलो ताही मदूर फल जानू हन्मान चालिसा की या पंक्ती सूर्य और धर्ती के बीच की सही दूरी हजारों साल पहले बता देती है नासा ने जो दूरी आज बताई है या लगबग उतनी ही है जितनी की हन्मान चल्सा की या पंक्ती बताती है